omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 18 सितंबर की श्रीवदान की। परमपिता परमात्मा कहते हैं कि हमारे अंदर दया भाव होना चाहिए ताकि हम किसी को भी मदद करें। ऐसे नहीं कि हम उसको कहें कि अरे इसके अंदर गलतियाँ हैं, इसके अंदर ये नेगेटिविटी है या इसकी ये कमज़ोरी है, इसके साथ तो ये होना ही चाहिए। तो इसलिए परमात्मा के वरदान में कहते हैं कि दया भाव को धारण कर सर्व की समस्या को समाप्त करने वाले मास्टर दाता भव। जिन आत्माओं के भी संपर्क में आते हो, हम लोगों को मिलते रहते हैं, चाहे कोई कैसे भी संस्कार वाला हो, ऑपोजिशन करने वाला हो, स्वभाव के टक्कर खाने वाला हो, <clears throat> क्रोधी हो, कितना भी विरोधी हो, आपकी दया भावना उसके अनेक जन्मों के कड़े हिसाब किताब को सेकंड में समाप्त कर देगी। आपके दया भावना उसके अनेक जन्मों के कड़े हिसाब किताब को सेकंड में समाप्त कर देगी, मतलब उनका अंदर वो परिवर्तन आ जाएगा। आप सिर्फ अपने अनादि और दातापन के संस्कारों को इमर्ज कर दया भाव को धारण कर लो तो ब्राह्मण परिवार की सर्व समस्याएँ समाप्त हो जाएँगी। उस आत्मा के अंदर जो भी कमी कमजोरियां हैं, उसके कुछ जीवन में कुछ हुआ है पिछले जन्मों में, जिस कारण से उसका व्यवहार, उसके संस्कार, उसकी बोली चाली वैसी है। इसको समझना बहुत ज़रूरी है। ये समझ करके ही, जैसे परमात्मा भी ये चीज़ों को समझते हैं कि हमारे अंदर, हम बच्चों के अंदर, अभी हम सोच रहे किसी और के बारे में, लेकिन अगर हम परमात्मा की नज़र से अपने आप को देखें कि उनके हमारे प्रति कितनी दया भाव है, कितना उनको पता है कि हमारे अंदर पुराने बहुत संस्कार हैं, खड़े हैं, काम क्रोध लोभ अहंकार के, हम गिरते रहते हैं, उठते रहते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि बच्चे हाथ मत छोड़ना, क्योंकि मैं तुम्हें पार लगा दूंगा। <clears throat> इसी भावना से अगर हम औरों को भी देखें कि और भी जो व्यक्ति हैं जो कि परमात्मा के बच्चे हैं, उनके अंदर भी कमी कमजोरियां हैं, उनको भी हमें मदद करनी है कि सही सोच, सही बोल। तो ये चीज़ कभी-कभी हो सकता है कि आप बोल के ना कर पाओ, लेकिन आप संकल्पों से, दुआओं से कर सकते हो। आपके प्रति कोई कैसा भी हो, क्रोधी हो, अहंकारी हो, जैसे परमात्मा ने कहा टक्कर खाने वाला हो आपके साथ में, विरोधी हो, क्रोधी हो, लेकिन आपको उनके प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रख करके उनके मन बुद्धि को परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है। और यही सब कुछ हमें सिखाते हैं परमपिता परमात्मा। और परमात्मा कहते हैं कि आप ये सिर्फ दुनियावी तरीके से नहीं, दुनियावी लौकिक संबंधों में नहीं, आप ये ब्राह्मण परिवार में भी कर सकते हो, brahmakumaris के परिवार में भी। और ये प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, इसका अनुभव करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए कंटिन्यूस, ये नहीं कि आज दो दिन हमने दुआएं दी और कल एक दिन गाली दे दी उनको, नहीं, हमें कंटिन्यूस उनके बारे में अच्छा सोचना, कंटिन्यूस उनके बारे में दुआएं करना, कंटिन्यूस उनके, उनका भला सोचना, ये करने से ही उनके अंदर परिवर्तन आता है। और ये सब कुछ जानने के लिए, सीखने के लिए परमपिता परमात्मा हमें सिखाते तो रहते हैं, लेकिन हम कितनी प्रैक्टिस करते हैं और कितना अपने जीवन में इसको हम परिवर्तन करते हैं, ये सब कुछ से हमें अनुभव होते हैं और तब जाकर के हम इस वरदान को समझ पाते हैं। इसके साथ omshanti.